आपने तो कई बार सुना होगा कि पैरों में लक्ष्मी का वास होता है यानि कि पैरों में प्रोस्पेरिटी चुपी होती है आखिर इस बात का मतलब क्या है आप अपने पैर के तलवे के जो आपका पैर का तलवा होता है उसमें सेंटर में एक पॉइंट होता है जिसमें हम और चक्र बोलते हैं धर्ती से जुड़ावा चक्र यानि कि जो हमें प्रोस्पेरिटी जो हमारा भाग्योदे धर्ती मां से होता है वो इस चक्र से एनर्जी प अच्छे से साफ करें पहले तो साफ पैरों से सोएं और फिर पैर सुखाने के बाद पैर के तल्वे के सेंटर में गुलाब का इत्र लगाएं इससे आपका शुक्र मजबूत होगा और आपको जीवन की सारी सुक्सविदाय में लेंगी शादी जल्दी हो जाएं इसके लिए एक पान में एक सुपारी और दो केसर के दाने डाल कर ये डेली आप हो सके तो विश्णु देव के टेंपल में चड़ा दे बहुत अच्छा रहेगा अगर ये ना कर सके तो आप मा दुरगा के सामने भी चड़ा सकते हैं इसको लगातार 47 डेज कीजिए आपके शादी के योग खुल जाएंगे